तो दोस्तों सीधे हम बात करने वाले Steel Authority of India that is SAIL company के बारे में, और हम यहाँ पर करेंगे सेल का वीकली एनालिसिस कि अब नेक्स्ट वीक के लिए कौन से मॉडल लेवल्स है जो हमें सेल के अंदर ध्यान में रखने हैं एंड उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर जो है वो टारगेट्स क्या होने चाहिए। सो देखो दोस्तों, ओवरऑल मार्केट में रिजेक्शंस है, मार्केट में सेलिंग चल रही है, बट then to cell हमें यहाँ पर जो है वो अपने 52 वीक हाई पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। That means counter के अंदर भैया स्ट्रेंथ तो है, ठीक है, और यही स्ट्रेंथ यहाँ पर जो है वो सेल को और ऊपर ले जाएगी। फर्दर टारगेट्स क्या रह सकते हैं, तो 180 से लेकर जो है वो 200 तक आपका शॉर्ट टर्म टारगेट रह सकता है, depending upon the market conditions, उससे ज़्यादा नहीं। अगर 200 के लेवल्स को क्रॉस करके स्टॉक को ऊपर बढ़ना है तो उसके लिए और ऑल टाइम हाई तक जाने के लिए स्टॉक को मिनिमम यहाँ पर डेढ़ से दो साल लगेंगे। जो लेवल 280 से लेकर 300 तक का है वहाँ पर स्टॉक आराम से डेढ़ से दो साल के अंदर पहुँच जाएगा अगर फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कंपनी का जो है वो अच्छा रहा तो। बट ओवरऑल जब तक ये काउंटर, अगर मैं शॉर्ट टर्म की बात करूँ तो जब तक 160 के ऊपर है और 150 के ऊपर है, व्यू आपका फुल्ली बुलिश होना चाहिए।